हमारा आज का चैप्टर अर्थ मूवमेंट का है, मतलब पृथ्वी की गतियाँ। लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए यह ज्योग्राफी और जनरल स्टडी का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है। और इस वीडियो में मैंने इस चैप्टर से संबंधित सभी संभावित प्रश्न जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं उनको बहुत ही सरलता से समझाया है। आप शुरू से अंत तक पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पृथ्वी की गति से संबंधित सभी तथ्य आपको आसानी से समझ में आ जाए। इस चैप्टर में हमें मुख्य रूप से तीन चीज़ों को समझना है। एक तो पृथ्वी के घूर्णन गति या परिभ्रमण गति, और दूसरा है पृथ्वी की परिक्रमण गति रिवोल्यूशन या वार्षिक गति, और तीसरा है पृथ्वी का अपने अक्ष से झुकाव। क्योंकि इन इन तीनों चीज़ों के अध्ययन से ही हमें इस चैप्टर से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो सारे के सारे इसमें सॉल्व हो जाएंगे। तो अगर हम पृथ्वी के रोटेशन या घूर्णन की बात करें तो इससे दिन और रात बनते हैं और मौसम का परिवर्तन होता है। यदि हम पृथ्वी के झुकाव मतलब जो साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पर झुकी हुई है अगर उसकी बात करें तो ऋतु का निर्माण होता है और दिन रात का निर्माण होता है। यदि पृथ्वी के परिक्रमण या रिवोल्यूशन से संबंधित बात करें तो इसमें होता है दिन और रात का छोटा और बड़ा होना, ऋतु परिवर्तन होना और अपसौर और उपसौर की स्थिति का होना। ये इससे संबंधित ही जितनी चीज़ें मैंने अभी आपको बताई इससे संबंधित ही क्वेश्चन किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किस गोलार्ध में किस दिन बड़ा दिन होता है, किस दिन दोनों गोलार्ध में दिन और रात बराबर होती हैं, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। या मकर संक्रांति क्या होती है, कर्क संक्रांति क्या होती है, अपसौर और उपसौर क्या होती है। तो ये मुश्किल से इसमें दस डेट ऐसी होती हैं जो आपको याद रखनी होती है।
सबसे पहले पृथ्वी की रोटेशन या घूर्णन गति को समझ लेते हैं। अब इस डायग्राम को आप ध्यान से देखिए, इसमें ये पृथ्वी अपनी एक्सिस पर साढ़े तेईस डिग्री करीब झुकी हुई है और ये जो पोल की पोजीशन है वो चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पर नॉर्थ पोल है और यहाँ पर ये साउथ पोल है। अब पृथ्वी का जो रोटेशन का डायरेक्शन है अपनी एक्सिस पर वो है पश्चिम से पूर्व की ओर। तो पृथ्वी अपने एक्सिस पर पश्चिम से पूर्व दिशा में 1610 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 23 घंटे 56 मिनट 4 सेकंड में, मतलब 24 घंटे में एक पूरा चक्कर लगाती है। इस घूर्णन गति के कारण ही दिन व रात होते हैं और क्योंकि एक दिन में यह प्रक्रिया पूरी होती है इसलिए इस गति को हम या इस घूर्णन की जो गति है उसको हम दैनिक गति भी कहते हैं। अब रात और दिन किस प्रकार होते हैं इसको डायग्राम से ही समझ लीजिए। यहाँ पर क्योंकि पृथ्वी सूर्य से ही ऊर्जा और प्रकाश प्राप्त कर रही है, ये हमारा सन है यहाँ पर, इसलिए एक समय में, और जब पृथ्वी अपने एक्सिस पर 24 घंटे में एक पूरा चक्कर लगाती है तो एक समय में पृथ्वी का केवल आधा भाग ही, ये वाला आधा भाग जो है वो सूर्य के सामने होता है और इसका जो दूसरा भाग है, मतलब ये वाला भाग जो है, इसमें यहाँ पर अंधेरा होता है। तो जो भाग प्रकाश प्राप्त कर रहा है वहाँ पर तो दिन है और जो भाग अंधेरे में है वहाँ पर रात है। क्योंकि पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर पूरा कर लेती है, इसलिए पृथ्वी, पृथ्वी की सतह का प्रत्येक भाग बारी-बारी से सूर्य के सामने आता है और इस प्रकार पृथ्वी के प्रत्येक स्थान पर दिन और रात होते हैं। इसको यहाँ पर मैं एक चीज़ और समझाना चाह रही हूँ आपको कि अगर हम इसमें ये इसको टाइम जोन में बांटने की कोशिश करें अगर हम, तो ये टाइम जोन में इस तरीके से बढ़ सकता है। चित्र में ही बता देती हूँ। अगर मैं यहाँ से इसको शुरू करूँ, पृथ्वी यहाँ से अगर जब चक्कर लगा रही है अपनी एक्सिस पे और यहाँ पर जब आती है तो यहाँ पर सूर्योदय शुरू होगा और छः घंटे बाद जब वो इस स्थान पर पहुँचती है तो यहाँ पर दोपहर होगी और छः घंटे बाद जब चक्कर लगा के वो इस भाग पर पहुँचती है तो यहाँ पर शाम होगी और धीरे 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 रात होने लगेगी और इस स्थान पर आकर यहाँ पर मध्य रात्रि की स्थिति होगी। अब इसमें मतलब प्रत्येक स्थान पर पृथ्वी पर दिन दिन और रात बारी बारी से बनते हैं। इसमें एक तथ्य और समझ लीजिए, पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और सूर्य को इस झुकाव से कोई मतलब नहीं है। सूर्य का जो प्रकाश है वो तो पृथ्वी पर लंबवत ही पड़ेगा और सूर्य रोटेट नहीं हो रहा है, पृथ्वी अपनी एक्सिस पर घूम रही है, इसलिए सूर्य डूबता या उगता नहीं है। जैसे लोग कहते हैं कि सूर्योदय हुआ या सूर्य अस्त हुआ, तो सूर्य ना तो उदय हो रहा है ना अस्त हो रहा है, वह अपनी जगह पर है और पृथ्वी अपने एक्सिस पर घूम रही है, जिसके कारण रात और दिन हो रहे हैं। अब पृथ्वी के परिक्रमण को समझ लेते हैं, मतलब रिवोल्यूशन की गति क्या है। इस
ध्यान से देखिए, जिसमें पृथ्वी के परिक्रमण से होने वाले सभी तथ्य आसानी से समझ में आ जाएंगे। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर एक निश्चित पथ पर चक्कर लगाती है और जिसे पृथ्वी की परिक्रमा कहते हैं। पृथ्वी ये परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ सही एक बटे चार दिन का समय लेती है और यह परिक्रमा की अवधि एक वर्ष की होती है, इसलिए पृथ्वी की इस गति को वार्षिक गति कहते हैं। यहाँ पर एक बात स्पष्ट समझ लीजिए कि सामान्य वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन का माना जाता है, दिन के एक चौथाई समय समय को कैलेंडर में नहीं दिखाया जा सकता, जो कि छः घंटे का होता है। बचे हुए इस एक बटे चार दिन मतलब छः घंटों को लगातार चार वर्षों तक जमा करते रहते हैं और चार वर्षों के बाद जब एक दिन पूरा हो जाता है तो यह दिन चार वर्षों के फरवरी माह के 28 दिनों में जोड़ दिया जाता है और इसे 29 दिनों का महीना बनाया जाता है और उसे लीप ईयर कहा जाता है। और वो वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन के स्थान पर तीन सौ छियासठ दिन मतलब 366 डेज़ का होता है। अब इस डायग्राम को ध्यान से देखिए और समझिए कि पृथ्वी की कक्षा का अर्थ ऑर्बिट किसे कहते हैं। जिस पथ पर पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में सूर्य की परिक्रमा करती है, उस पथ को पृथ्वी की कक्षा कहते हैं, जो कि वर्टिकल मतलब अंडाकार होती है। ये देखिए अंडाकार दिख रही है ये, और इसके एक केंद्र पर सूर्य स्थित होता है। इसमें पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी में परिवर्तन आता है। यहाँ पर पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा 30 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से, तो कितने 30 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से कर रही है और सूर्य से पृथ्वी की औसत दूरी करीब करीब चौदह दशमलव छियानवे fourteen point nine six million kilometre है। अब सूर्य से पृथ्वी की निकटतम और अधिकतम दूरी मतलब उपसौर और अपसौर को समझते हैं। अब आप डायग्राम में देखिए कि सूर्य जहाँ पर स्थित है उससे पृथ्वी की औसत दूरी चौदह दशमलव छियानवे छियानवे करोड़ किलोमीटर है। सूर्य जहाँ पर स्थित है उस अंडाकार पथ पर जब पृथ्वी इस तरीके से अपना परिक्रमण करना शुरू करती है तो पृथ्वी की एक समय पृथ्वी की सूर्य से निकटतम दूरी होगी और एक समय पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर स्थित होगी। तो जब पृथ्वी सूर्य से निकटतम दूरी पर है तो उसके बीच की दूरी चौदह दशमलव इकहत्तर करोड़ किलोमीटर है और ये तीन जनवरी के दिन होता है और इस स्थिति को हम उपसौर या पेरिहीलियन कहते हैं। इसके बाद पृथ्वी सूर्य से दूर जाना शुरू कर देती है और 4 जुलाई के दिन पृथ्वी तथा सूर्य के बीच अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो करोड़ किलोमीटर की होती है। इसे अपसौर या एपिहिलियन कहते हैं। यहाँ पर एक बात और स्पष्ट रूप से समझ लीजिए कि पृथ्वी अगर अपने अक्ष पर झुकी हुई नहीं होती तो सभी जगह पर दिन और रात बराबर होते। इसी प्रकार अगर पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा ना कर रही होती तो एक गोलार्ध में दिन हमेशा ही बड़े और रातें छोटी होती, जबकि दूसरे गोलार्ध में रातें बड़ी और दिन छोटे होते। किंतु भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में भूमध्य रेखीय भागों को छोड़कर विश्व के अन्य सभी भागों में विभिन्न ऋतुओं में दिन और रात की लंबाई में अंतर पाया जाता है। सूर्य की परिक्रमा के दौरान पृथ्वी विभिन्न अवस्थाओं में होती है और पृथ्वी की सूर्य से सापेक्ष स्थितियां बदलती रहती है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और यह स्थितियां महत्वपूर्ण हैं जो चार ऋतुओं को जन्म देती है। इसमें से दो को हम संक्रांति कहते हैं, एक की और एक ही, और शेष दो को विषुव कहते हैं। तो जब सूर्य भूमध्य रेखा पर हो तो वो विषुव कहलाता है और जब सूर्य मकर और कर्क रेखा पर हो तो उसको हम संक्रांति कहते हैं। सबसे पहले हम संक्रांति क्या होती है इसको समझ लेते हैं। तो संक्रांति वह स्थिति है जब सूर्य की लंबवत किरणें भूमध्य रेखा से अधिकतम दूरी पर होती हैं और यह वर्ष में दो बार होती है, इसलिए संक्रांति दो प्रकार की होती है। एक तो कर्क संक्रांति जो कि जून में होती है जब उत्तरी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका हुआ होता है, और दूसरी होती है मकर संक्रांति, ये दिसंबर में होती है जब दक्षिणी गोलार्ध सूर्य की ओर झुका हुआ होता है। मतलब ये दो स्थितियां हमने बता दी इसमें। और विषुव भी वर्ष में दो बार होता है, ये देख लीजिए। और जब सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर लंबवत होती हैं तो पृथ्वी के सभी स्थानों पर दिन और रात की अवधि एक समान होती है और यह स्थिति मार्च तथा सितंबर में होती है। तो ये इसमें आपको चार डेट याद रखनी है इस डायग्राम के हिसाब से। तो इसको हम अब एक एक करके हम आगे सभी चीज़ों को और डिटेल में समझ लेते हैं कि कर्क संक्रांति और मकर संक्रांति और विषुव क्या होता है और किस प्रकार से होता है। संक्रांति को समझने से पहले एक चीज़ को और समझ लीजिए आप कि जो पृथ्वी है वो सूर्य का दीर्घ वृत्ताकार क्षेत्र में चक्कर लगा रही है। अगर यहाँ पे हम कह रहे हैं यहाँ सन है और यहाँ पर पृथ्वी अगर रोटेट कर रही है तो ये वाला भाग जो है वो सूर्य की रोशनी सीधे प्राप्त कर रहा है और ये घूमते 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 जब यहाँ पर छः महीने बाद छः महीने बाद जब यहाँ पर पहुँचता है तो स्थिति परिवर्तित होती है। अब ये अपनी एक्सिस पे घूम रही है क्योंकि इसलिए ये इसका ये वाला जो हिस्सा है ये हमेशा ही छः महीने तक लगातार सूर्य की रोशनी में रहेगा। तो तो इसको अब आइए हम समझते हैं कर्क संक्रांति के माध्यम से कि ये किस तरीके से स्थितियाँ परिवर्तित होती हैं। अब ये डायग्राम आप देख लीजिए इसमें, और अब इसमें ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सूर्य की लंबवत किरणें भूमध्य रेखा से अधिकतम दूरी पर कब कब होती हैं। और तो इसको समझने के लिए आप इस डायग्राम को देखिए कर्क संक्रांति के।
इसमें ये स्थिति जो हो रही है, सूर्य की लंबवत किरणें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर, मतलब साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ पर लंबवत 21 जून के दिन पड़ती है। इस अवस्था में पृथ्वी का अक्ष साढ़े तेईस डिग्री कोण पर सूर्य की ओर झुका होता है। यह किसी भी समय का अधिकतम झुकाव है, इसको अगर हम कहें तो। और कर्क रेखा पर इसलिए उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में, मतलब ये वाले क्षेत्र में उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी गोलार्ध की तुलना में अधिक सौर ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो पृथ्वी इस अवस्था में उत्तरी गोलार्ध में, पृथ्वी की इस अवस्था में उत्तरी गोलार्ध में अगर हम यहाँ पे कहें, इसको चित्र से समझा देती हूँ मैं आपको, तो यहाँ पर ये ग्रीष्म ऋतु होगी और यहाँ पर ये शीत ऋतु होगी। और ग्रीष्म ऋतु होने के कारण यहाँ पर दिन बड़े और रात छोटी होगी और दक्षिण दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु होगी और दिन छोटे होंगे, दिन छोटे होंगे और रात बड़ी होगी, मतलब एक दूसरे की विपरीत स्थिति यहाँ पर होगी। तो ये आपको 21 जून की डेट इसमें आपको याद करना है। और उत्तर की ओर जाने पर, जैसे जैसे हम विषुवत रेखा से उत्तर की ओर जा रहे हैं, देखिए उत्तर की ओर बढ़ रहे हैं, तो दिन की अवधि में लगातार वृद्धि होती जा रही है। यहाँ देखिए इस सूर्य के प्रकाश जो है ये लगातार बढ़ते जा रहा है। और आर्कटिक सर्कल तथा यहाँ से लेके हम आर्कटिक सर्कल अगर इसको हम बोले तो यहाँ पर पोल की स्थिति जो है 90 डिग्री की नॉर्थ डिग्री पर यहाँ पर 24 घंटे का दिन होता है, क्योंकि सूर्य की किरणें उत्तरी ध्रुव को पार कर जाती है। यहाँ पर पूरी की पूरी जो सूर्य की रोशनी जा रही है ये इसको पार कर जा रही है। और पृथ्वी की 360 डिग्री घूम जाने पर भी, यहाँ पर अगर हम बोले 360 डिग्री का ये अपने एंगल पे पूरी की पूरी घूम जाती है, तब भी यहाँ कोई भाग अंधेरे में नहीं होता है। और इसी समय अंटार्कटिक पर 24 घंटे की रात होती है, मतलब साउथ पोल पर यहाँ पर इस समय रात की स्थिति जैसे कि ये आपको दिख रही है इसमें। कर्क संक्रांति के बाद हम मकर संक्रांति की स्थिति को देखते हैं। तो जब मकर संक्रांति की स्थिति कब हो रही है, जब पृथ्वी यहाँ से चलने के बाद पूरा का पूरा छः महीने बाद यहाँ पर आती है और ये डेट होती है उस समय 22 दिसंबर की। ये डेट आपको ध्यान रखनी है कि मकर संक्रांति कब शुरू हो रही है, ये 22 दिसंबर के दिन यहाँ पे छः महीने बाद ये स्थिति आ रही है। अब इसको मकर संक्रांति के डायग्राम से हम समझ लेते हैं। अब देखिए छः महीने बाद 22 दिसंबर के दिन पृथ्वी अपने परिक्रमा पथ से दूसरे किनारे पर पहुंच जाती है। इस स्थिति में जो है सूर्य की लंबवत किरणें मकर रेखा पर पड़ रही हैं। ये देखिए आप, ये यहाँ पे ये लंबवत किरणें, स्ट्रेट रेज जो मैंने लिखा हुआ है, ये लंबवत किरणें यहाँ पर मकर रेखा पर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पर पड़ रही है। तो इस स्थिति को मकर संक्रांति या शीत शीत अयनांत भी कहते हैं। और इस स्थिति में कर्क संक्रांति की बिल्कुल उल्टी स्थिति होती है। 22 दिसंबर को सूर्य जो है दक्षिणी गोलार्ध के समीप होता है, इसलिए यहाँ ग्रीष्म ऋतु और उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है। इस समय दक्षिणी गोलार्ध में दिन लंबे और रातें छोटी होती है। इसको भी आप एक डायग्राम से इसको अगर हम इस तरीके से समझाने की कोशिश करूँ तो मैं इसको बोल सकती हूँ इस तरीके से कि उत्तरी गोलार्ध में यहाँ पर शीत ऋतु हो रही है और दक्षिणी गोलार्ध में यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु की स्थिति है। और यहाँ पर जब उलट स्थिति है तो यहाँ पर रात्रि बड़ी हो गई, जबकि हमने उसमें देखा था यहाँ पर दिन बड़े थे और यहाँ पर दिन छोटे हो गए हैं। जबकि इसके विपरीत दक्षिणी गोलार्ध में क्या स्थिति हो रही है, दिन लंबे हो गए हैं और रात छोटी हो गई है। और इसको हम चित्र के माध्यम से भी देख सकते हैं कि ये किस तरीके से नॉर्थ पोल में अब देखिए रात की स्थिति बढ़ गई है और यहाँ पर अगर हम यहाँ इक्वेटर से हम साउथ पोल की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर सूर्य के प्रकाश प्राप्त करने की स्थिति बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर अब स्थिति ये हो गई है कि यहाँ पर पूरे समय धूप की स्थिति है और यहाँ पूरे 24-24 घंटे का दिन हो रहा है। अगर हम आर्कटिक वृत्त से नॉर्थ पोल की तरफ जाते हैं तो रात की अवधि में वृद्धि होती जाती है और अगर हम भूमध्य रेखा से दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाते हैं तो यहाँ के दिन की अवधि में वृद्धि होती जाती है। इस प्रकार यहाँ दिन के प्रकाश की अवधि दक्षिण की ओर बढ़ती है और उत्तर की ओर घटती है। अंटार्कटिक वृत्त तथा दक्षिणी ध्रुव के बीच सूर्य का प्रकाश यहाँ पर 24 घंटे रहता है, मतलब 24 घंटे दिन यह स्थिति लगभग छः महीने की होती है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि नॉर्वे को क्यों मध्य रात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर छः छः महीने के दिन और छः महीने की रात्रि होती है। अब हम विषुव को समझ लेते हैं। विषुव क्या होता है? विषुव वर्ष में दो बार होता है। जब सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती है, तो ये दो बार सूर्य की किरणें लंबवत कब पड़ रही हैं? एक तो 21 मार्च को पड़ रही हैं और एक 23 सितंबर को पड़ रही हैं। अब आइए इसको हम इसके विषुव के चित्र से समझ लेते हैं। जब सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, ये देखिए सम स्ट्रेट रेज मैंने यहाँ पर लिखा हुआ और ये जीरो डिग्री इक्वेटर पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ रही हैं। तो जब सूर्य की लंबवत किरणें जीरो डिग्री पर पड़ रही है तो पृथ्वी के सभी स्थानों पर दिन और रात की अवधि एक समान होती है। और पृथ्वी पर ये स्थिति कब कब हो रही है? 21 मार्च और 22 सितंबर को। तो 21 मार्च की स्थिति उत्तरी गोलार्ध में होती है, अगर हम यहाँ कहें तो ये 21 मार्च की स्थिति हो गई। और इसके बाद अगर हम कहें तो इसको हम क्या कहते हैं, 21 मार्च की स्थिति को हम कहते हैं बसंत विषुव।
ठीक है। और इसके बाद तेईस सितंबर की स्थिति जो दक्षिणी गोलार्ध में होती है, यहाँ पर इसको कह रहे हैं हम तेईस सितंबर, तेईस सितंबर की स्थिति, और इसको हम कह रहे हैं शरद विषुव। तो इसमें आपको कुछ भी नहीं कि जिस दिन, इसमें सिर्फ इतनी सी चीज़ याद करनी है कि इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर वो तारीख है जब पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं, और एक को हम उत्तरी गोलार्ध में इसको वसंत विषुव कहते हैं और दक्षिणी गोलार्ध में इसको हम शरद विषुव कहते हैं। तो आपको इस पूरे चैप्टर में आपको अधिकतम छः डेट याद रखनी है। एक तो तीन जनवरी की, उसको हम उपसौर कह रहे हैं जब सूर्य से सबसे नज़दीक है पृथ्वी। दूसरी है चार जुलाई, जिसको हम अपसौर कह रहे हैं जब पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिकतम दूरी पर है। फिर आती है इक्कीस जून कर्क संक्रांति, उत्तरी गोलार्ध में दिन की लंबाई सबसे अधिक होती है इस दिन। फिर आपको डेट याद रखनी है बाईस दिसंबर मकर संक्रांति, दक्षिणी गोलार्ध में दिन की अवधि सबसे ज़्यादा लंबी होती है। और इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर जिसको हम विषुव कह रहे हैं, यहाँ पर दिन और रात की लंबाई सब जगह एक समान होती है।